Hello everyone and once again welcome to WSQ Tech Programming Channel गाइज मैं हूँ भागिदत गिरी और इस वीडियो में मैं आपको CSS की कुछ properties बताने वाला हूँ जैसे कि आपने title में देखा होगा हम लोग CSS की कुछ text properties discuss करने वाले हैं कौन कौन सी properties है मैं आपको दिखा देता हूँ सबसे पहली हमारी font size है फिर color है फिर font weight है फिर font style है तो यह चार properties मैं discuss करने वाला हूँ तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि font size करती क्या है font size CSS की property है जिसमें आपको font की size रखना चाहते है वो define कर सकते हो जैसे आपके पास h1 से h6 तक tags है वो आपको कुछ font size बना कर देते हैं उससे भी बड़ी आपको size चाहिए उससे भी छोटी आपको size चाहिए तो आप define कर सकते हो pixels में percentage में या EM में तो हम लोग mostly अभी pixels में define करेंगे सारी sizes और फिर मैं आपको बताता हूँ color क्या होता है कि आप suppose text को कुछ color देना चाहते हो font weight की तो जो आपका bold tag है जो आपका strong tag है वो जो काम करते हैं boldness की वही आपका font weight नाम का जो property है वो काम कर सकते है और इसके अंदर आप दे सकते हो bold या bolder दो चीज़ें आप pass कर सकते हो फिर हम लोग बात करेंगे font style के बारे में तो font style में आपको जिस तरीके से font styles आप रखते हो using the tags उसी तरीकी की font style आपको दे सकते हो using css properties और इसके अंदर आपको normal, italic और oblique इस तरीकी की तीन font styles देने का option मिलता है तो सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूँ एक file के उपर हम लोग इसको चला के देखेंगे यह सारी चुजों को एक new file बना देता हूँ यहाँ पर xyz नाम से और इसको मैं देता हूँ .ht comment और इसको refresh करते हैं और यहां से यह करते हैं लोड इसको लोड कर दिया मैंने sublime text editor पर और साथ ही साथ इसको यहां से open new browser कर देता हूँ तो आपको यह browser पर दिखेंगी अभी तो आप देख सकते हूँ यह मेरे browser पर मुझे visible है अब मैं क्या करूँगा अब मैं यहां से html का code करूँगा सबसे पहले और इदेर हम लोग दिख देते हैं text और यह हो जाए कि मेरा text तो मैंने क्या और अब आप देखोगे तो आपको यहां पर यह text विजिबल हो रहा है बहुत चोटा सा text है मैं क्या करूँगा मैं इस div को एक class देंगे और class में मैं सपोस text लिख देता हूँ कि हम लोग text की बात कर रहे है और text लिख दिया और इसकी जो CSS है वो मैं इंटर्नल लगाँगा तो आपको क्या करना है style नाम के एक टैग का यूज़ करना है और उसमें यूज़ करना हूँ तो .text यह क्या कर रहा हूँ मैं मैं internal css लगा रहा हूँ और internal css में css की property की एक class बना रहा हूँ .txt नाम से और उस class को मैंने इस div पर call कर रहा है तो मैं कुछ चीज़ें यहां पर mention कर देता हूँ जैसे मैं width और height देता हूँ उस div को ताकि आपको थोड़ा सा समझ में जादा easy लिया जा है और width और height दे दी मैंने height भी हैं लोग 200 pixels की दे देता है तो अब इसको div को width और height मन चुकिए वह आपको अभी visible नहीं हो रहोगा तो एक बार मैं यहां से background color देता हूँ एक इसको ताकि यह visible हो जाए background color red और यह अब आपको visible हो गया कि यह इसकी text यह इसका area आ गया थोड़ा स इसको बड़ा करते हैं भी इसको मैं कर देता हूँ 500 pixels का आपको थोड़ा बड़ा दिखे अब सबसे पहले हम लोग जो property देखने वाले होगी हमारी font size यह properties मैं आपको पिछले वीडियो में बता दी थी अब हम लोग समझेंगे font size कैसे लगाते है तो font और size font का size लगाने के ल font के size increase होने के बाद भी वो अपनी boundary के अंदर ही रहेगा और बड़ी करनी है आपको font के size और बड़ी कर सकते हैं आप 500 लगा दिया आप देख सकते हो पूरी font size बड़ी होती जा रही है मतलब font size अब बड़ी होके obviously boundary में जगा नहीं बची तो वो overlap करके बाहर तो आएगी but font size इस तरीके से बड़ी होती जाती है अपकी अंडर लगा के देखते हैं देख सकते हैं आप overlap करके बाहर आ रही है और आप इसके according जितनी आपको font size चाहिए उतनी अपने calculation के according font size लगा सकते हो यह तो हो गई हमारी font size की बात आगे देखते हैं हम लोग दूसरी property तो next जो property है मे यहां से रिखना है अब मुझे कोई और में कोई और डेना चाहता हूं कोइब हो कोई यहां से कण और आपको पता हो आप देख सकते हो येलो कलर आपके पास देख रहा है तो कलर कोड भी लगा सकते हैं और कलर भी लगा सकते हैं तो यह हो गया मेरा कलर अब अगली प्रॉपर्टी है वह है हमारी का वेट वेट प्रॉपर्टी क्या करती है फ़ंट को बोल्ड देती है अगर मैं बोल्ड लिखूंगा तो यह आपको टेक्स थोड़ा सा बोल्ड दीखेगा और बोल्ड में आपको टेक्स इस तरीके का विजिबल हो रहा है अब हम लोग बात करेंगे फॉंट स्टाइल के बा देता हूं मैं italic मतलब थोड़ा सा tilted आपको दिखेगा तो font size normal हो सकते italic हो सकते हैं और oblique यूँ देखता है वो कैसे काम करती है तो oblique हो सकती है जिसमें आपको italic जैसा ही same look मिलता है या आप italic लगाओ या oblique लगाओ सेम बात हो जाएगी तो इस तरीके से आप font style का use कर सकते हो font style के अंदर आपको styling दे सकते हो font weight के अंदर आप boldness दे सकते हो font color के अंदर आप क्या कर सकते हो या सिर्फ color font color नहीं होगा सिर्फ color के अंदर आप colors दे सकते हो और font size के अंदर आप sizes mention कर सकते हो जितने बड़ी आपको text दिये, उत्रा बड़ा आपका text यहां पर visible हो जाता है तो guys यह है कुछ text properties, next video में मैं आपको कुछ और text properties बताऊँगा तो I hope guys आपको यह video पसंद आया होगा और इस video में जो मैंने text properties समझाई वो आपको easily समझ में आ गई होगी that's it for this video, thank you so much for watching